टी टाइम बुलेटिन के प्रायोजक हैं Guru Nanak public school Sabha Guru Nanak girls PG college Guru Nanak public senior secondary school Hiran Magri sector चार और Guru Nanak public senior secondary school Shastri circle Udaipur.
नमस्कार, मैं हूँ माधुरी, आप देख रहे हैं news 91 Rajasthan. Tea time bulletin में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताजा तरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं आज की टॉप हेडलाइंस पर।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं अलख नयन मंदिर, दक्षिणी राजस्थान का पहला फुली एक्रेडिटेड नेत्र चिकित्सालय Alakh Nayan eye hospital Alakh hills Pratap Nagar extension airport road Udaipur.
हादसों के हाईवे पर फिर हुआ हादसा, तेल के टैंकर में लगी भीषण आग से जाम हुआ मार्ग। सर्व ऋतु विलास स्थित सगरजी बावजी की जन्मोत्सव की धूम, दर्शनों के लिए लंबी लगी कतारें। और सवा करोड़ की लूट में बदमाशों का नहीं लगा सुराग, व्यापारियों ने बदमाशों को शीघ्र पकड़ने और माल बरामद करने की रखी मांग। गोगुंदा पिंडवाड़ा हाईवे पर भीषण हादसा हुआ है। तेल से भरे टैंकर में भीषण आग लगने से अफरा तफरी का माहौल हो गया है। बताया जा रहा है कि बेकरिया थाने के बाहर ये हादसा हुआ है। टैंकर चालक को झपकी आने के चलते टैंकर पलटने से ये हादसा हुआ है। बताया जा रहा है हादसे के चलते टैंकर धू धू करके जल उठा और पूरी तरह राख में तब्दील हो गया। हाईवे पर धू धू कर जल रहे टैंकर के दृश्य गोगुंदा पिंडवाड़ा हाईवे के बताए जा रहे हैं। बताया गया है कि पिंडवाड़ा से उदयपुर आ रहे एक तेल के टैंकर पलटने से टैंकर में भीषण आग लग गई। हादसे के चलते रास्ते में भी जाम लग गया। हादसे की सूचना मिलने के बाद पुलिस और दमकल के वाहन मौके पर पहुंच गए। वहीं यातायात पुलिस ने बाधित हुए मार्ग को सुचारू करने के प्रयास शुरू कर दिए। काफी मशक्कत के बाद दमकल विभाग की टीम ने आग पर काबू पाया और इसके बाद पुलिस ने मार्ग को सुचारू करवाया और उसके बाद जाम खुलवाने के प्रयास शुरू कर दिए गए। घटना गोगुंदा पिंडवाड़े हाईवे पर स्थित बेकरिया थाने के करीब की बताई जा रही है।
We are Central Academy. We are in 4 states in 30 cities with 68 schools and with 1,50,000 students. We are committed to imparting quality education, instilling patriotism and sanskaras in Centemians. Visit Central Academy Group of Schools, Udaipur.
उदयपुर के सर्व ऋतु विलास स्थित सगरजी बावजी का जन्मोत्सव धूमधाम से मनाया जा रहा है। शुक्रवार सुबह नौ बजे राज परिवार के सदस्य विश्वजीत सिंह मेवाड़ के पहुंचने पर मंदिर में ध्वजा चढ़ाई गई। इसके बाद निज मंदिर में आरती की गई और सभी को प्रसाद वितरित किया गया। आरती से पहले ही लोग कतार में लगकर सगरजी के दर्शनों के इंतजार में खड़े हो गए। आरती के बाद मंदिर में प्रसाद वितरित करने वाले भी बड़ी संख्या में प्रसाद बांट रहे थे, जबकि साढ़े दस बजे तक दर्शन में खड़े लोगों की कतार काफी बड़ी हो चुकी थी और कतार का अंतिम सिरा गुलाबाग रोड तक पहुंच गया था। आपको बता दें, सगरजी बावजी का पुराना नाम सुल्तान सिंह जी था। ये महाराणा राज सिंह जी के पांचवें पुत्र थे। सन सोलह सौ बावन से सोलह सौ अस्सी में मेवाड़ राज्य की गद्दी संभालने के दौरान महाराणा राज सिंह ने 18 विवाह किए और इनकी 18 रानियों ने नौ पुत्र हुए, जिनमें से सुल्तान सिंह जी, दूसरे सरदार सिंह जी, तीसरे जय सिंह जी, चौथे भीम सिंह जी, पांचवें गज सिंह जी, छठे सूरत सिंह जी, सातवें इंद्र सिंह जी और आठवें बहादुर सिंह जी, नौवें तख्त सिंह जी और पुत्री अजब कुंवरी थी। बताया जाता है कि सुल्तान सिंह जी, जिन्हें सगर जी के नाम से जाना जाता है, उनका वध हुआ था। दूसरे सरदार सिंह जी ने विष खाकर आत्मघात कर लिया। तीसरे जय सिंह जी महाराणा बने थे।
बाबूजी का जन्मोत्सव आज बड़े हर्षोल्लासपूर्वक मनाया जा रहा है। सगसी बाबूजी भक्त मंडल के कार्यकर्ता सारी व्यवस्थाएं संभाल रखी है। सुबह छः बजे से दर्शन दर्शन खुलते ही दर्शनार्थियों की रेलम पेल मची हुई है। बहुत हजारों आदमी दर्शन करने के लिए आए हुए हैं। कई लोग प्रसाद वितरण कर रहे हैं। सुबह सवा नौ बजे ज्योति प्रज्वलन हुआ, उसके उपरांत ध्वजारोहण हुआ, फिर भोग आरती का आयोजन हुआ, जिसमें विश्वराज सिंह जी मेवाड़ मुख्य अतिथि थे। दर्शन चल रहे हैं, भक्तजन पूरे पूरे उल्लास से भाग ले रहे हैं और अनुशासित रूप से दर्शन कर रहे हैं। जैसे पुराने ज़माने में दरबार में महाराणा साहब कहीं जाते थे, जिस अनुशासन से रहते थे, उसी अनुशासन से लोग बाग दर्शन कर करके जा रहे हैं अपने। और सब रात शाम को भजन संध्या होगी, जिसमें भीलवाड़ा से कैलाश लाचूड़ा, अंजू शर्मा व अन्य कलाकार अपने भजनों की प्रस्तुति देंगे। रात को सवा बारह बजे महाआरती का आयोजन होगा, जिसमें बाबूजी को इक्यावन किलो मावे का भोग लगाया जाएगा व प्रसाद वितरण किया जाएगा।
इस राखी घर का किराया भी बढ़ गया, आगे क्या होगा?
अरे छोटी, कहाँ हो?
भैया आप आ गए, आओ जल्दी से आपको राखी बांध दूं। मेरा गिफ्ट कहाँ है?
बहना आंखें तो बंद करो, ये रहा तुम्हारा राखी का गिफ्ट।
भैया ये क्या?
मैंने तुम्हारे लिए वैदेही प्रीमियम हाउसिंग में टू बी के फ्लैट बुक किया है, जिसकी कीमत मात्र 35 लाख है और जितना मैंने डाउन पेमेंट दिया है उतना ही वैदेही प्रीमियम हाउसिंग से डिस्काउंट मिल जाएगा। मैक्सिमम लिमिट तीन लाख तक। और जब यहाँ चौदह हजार का रेंट दे रही हो तो वहां उन्नीस हजार तक की ईएमआई दे देना और अगले तीन महीने में पोजीशन भी।
थैंक यू भैया फॉर दिस ब्यूटीफुल गिफ्ट.
आज ही विजिट करें Vaidehi premium housing near Bhuwana bypass Udaipur.
Rajsamand में ज्वेलरी शॉप में दिन दहाड़े लूट की वारदात को अंजाम देने की घटना को दो दिन बीत जाने के बाद लुटेरों का कोई सुराग नहीं लगा है। पुलिस की 10 से अधिक टीमें आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है, लेकिन पुलिस के हाथ इस मामले में अभी तक खाली ही है। इसको लेकर ज्वेलरी व्यवसायियों के सब्र का बांध टूटने लगा है। ज्वेलरी व्यवसायियों ने शुक्रवार को आईजी जयपाल लांबा को ज्ञापन सौंपा और वारदात का जल्द खुलासा करने के साथ ही लूटे गए सोने को बरामद करने की मांग रखी है। दो दिन लुटेरों ने बंदूक की नोक पर एक बड़ी लूट की वारदात को अंजाम देते हुए ज्वेलरी व्यवसायी और उसके पुत्र तथा रिश्तेदार को धमकाते हुए करीब डेढ़ करोड़ रुपए का सोना और नकदी लूट ली थी। बदमाश 18 लाख रुपए नगद और करीब सवा करोड़ का सोना और चांदी लूट कर फरार हो गए थे।
दिन दहाड़े लूट की इस वारदात को अंजाम देने वाले बदमाशों का कोई सुराग नहीं लगने से व्यापारी आक्रोशित है और बदमाशों और लुटेरों को जल्द पकड़ने तथा माल बरामद करने की मांग कर रहे हैं। घटना काकरोली के जलचक्की इलाके स्थित एक कॉम्प्लेक्स में मौजूद दुकान पर हुई थी। लूट की वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी बाइक्स पर सवार होकर फरार हो गए। इन बाइक्स पर लगी नंबर प्लेट्स भी फर्जी थी। घटना को अंजाम देने वाले एक आरोपी ने लाल शर्ट पहन रखी थी, जबकि दूसरे आरोपी ने पीला शर्ट पहना हुआ था। दो अन्य आरोपी दूसरी बाइक पर सवार होकर मौके से फरार हो गए थे। इस घटना के आरोपियों को जल्द गिरफ्तार करने की मांग करते हुए आज कई व्यापारियों ने उदयपुर में आईजी कार्यालय पहुंचकर बदमाशों को जल्द गिरफ्तार करने और लूटा गया माल बरामद करने की मांग रखी। व्यापारियों ने ज्ञापन में बताया कि 23 अगस्त को काकरोली मुख्य मार्ग पर स्थित रूपम ज्वेलर्स पर दिन दहाड़े डकैती डालकर करीब एक करोड़ के सोना चांदी के जेवर एवं नकदी लूटने वाले लुटेरों को तत्काल गिरफ्तार कर उनसे लूटे हुए जेवर व नकदी बरामद करने की कार्रवाई शीघ्र की जाए। साथ ही उन्होंने उदयपुर डिवीजन में स्थित सभी शहरों के ज्वेलरी प्रतिष्ठानों पर सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कराने की भी मांग की है, ताकि ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो पाए।
हम लोग आज यहाँ एक दुखद घटना के तहत यहाँ आईजी साहब से मिलने आए हैं। दुखद घटना यह है कि हमारे भाई संजय सोनी फतेहनगर निवासी पिछले 20 वर्षों से हमारे राजसमंद में व्यवसाय कर रहा है सोने चांदी का। एक छोटी सी दुकान से चालू करके आज भाई कुछ सुखी के, सुख के पल आने वाले थे और वो सुख के पल एक सेकंड में छिन गए। तो हम ये चाहते हैं प्रशासन से पुरजोर कोशिश करे प्रशासन जल्द से जल्द इस भाई का वापस लूटा लूटा हुआ सामान वापस दिलाए और इसके जो सुख शांति घर से छिन गई है वो सुख शांति वापस लाए। ऐसा हमारा सब व्यवसायी जो व्यापारी बंधु है उन सब का प्रशासन से पुरजोर निवेदन है कि वो अपनी जितनी ताकत हो वो पूरी लगाए। ये ऐसी घटना ऐसी घटना जो मेवाड़ में पहली घटना हुई है, जो डकैती कह सकते हैं इसको, डकैती हुई है सरे बाजार, जो पीक टाइम होता है साढ़े दस बजे का, व्यापार करने का जो समय होता है और पब्लिक होती है पूरी, उस जगह से वो लूट कर ले गए सामान। ये दुखद घटना है। और आज हम सब लोग यहाँ सराफा संघ उदयपुर के तत्वावधान में हम सब लोग आईजी साहब से मिले हैं। उदयपुर सराफा संघ का भी हम सब लोग धन्यवाद करते हैं, उन्होंने हमारा पूरा सहयोग किया।
बाजार बंद रख फ्लाईओवर ब्रिज बनाने की मांग करते हुए स्टेशन वासियों और व्यापारियों ने धरना प्रदर्शन करते हुए ज्ञापन सौंपा है और साथ ही उन्होंने मांग पूरी नहीं होने पर आमरण अनशन की चेतावनी भी दी है। मामला चित्तौड़गढ़ का है, जहां गंगरार से होकर गुजरने वाले चित्तौड़गढ़ भीलवाड़ा सिक्स लेन सड़क पर स्टेशन के मध्य से गुजरने वाले रोड पर प्रस्तावित ओवरब्रिज के निर्माण को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है। यहाँ के निवासी और व्यापारी इस स्थान पर पिलर वाला ब्रिज बनाने की मांग कर रहे हैं। गंगरार से होकर गुजरने वाले चित्तौड़गढ़ भीलवाड़ा सिक्स लेन सड़क पर स्टेशन के मध्य से गुजरने वाले रोड पर प्रस्तावित ओवरब्रिज का निर्माण दिनों दिन आम आदमी के साथ अब प्रशासन के लिए भी सिरदर्द बनता जा रहा है। ओवरब्रिज निर्माण को लेकर अधिकारियों व स्टेशन वासियों के मध्य काफी गहमा-गहमी का माहौल बना हुआ है। उक्त प्रस्तावित पुल को लेकर नाराज स्टेशन वासियों एवं व्यापारियों ने अपने प्रतिष्ठान बंद रखकर धरना प्रदर्शन कर उपखंड अधिकारी मनस्वी नरेश को एक ज्ञापन प्रस्तुत किया है और इस चौराहे पर सिर्फ फ्लाईओवर यानी पिलर वाला ब्रिज ही बनाने की मांग रखी। ज्ञापन में पीड़ित परिवारों एवं व्यापारियों ने बताया कि स्टेशन रोड पर दोनों ओर सड़क किनारे बड़ी संख्या में ग्रामीणों के आवासीय मकान व्यापारिक प्रतिष्ठान है। करीब 800 की संख्या में लोग यहां रहते हैं और पिछले 50 से 60 वर्षों से यहीं निवासरत है। स्टेशन वासियों ने यहां भी किसी व्यक्ति द्वारा स्टेशन चौराहे पर बनने वाले प्रस्तावित ब्रिज का भी कभी विरोध नहीं किया है, लेकिन हम सभी की जन भावना है कि उक्त ब्रिज को पिलरों पर ही बनाया जाए। अधिकारियों द्वारा हर बार प्रतिष्ठानों व घरों पर अलग-अलग मार्किंग कर चिन्हित किया जा रहा है, जबकि पूर्व में वास्तविक जगह का अधिग्रहण कर उसका मुआवजा भी हमें दे दिया गया है और जगह भी हम सभी ने सौंप दी है। बाकी बची हमारी जमीनों पर हमने निर्माण कर लिया है, लेकिन इसके बावजूद भी हर बार अलग-अलग मार्किंग कर स्थान आगे बढ़ाया जा रहा है, जिससे हम सभी परिवारों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। पीड़ित परिवारों की मांग है कि उक्त चौराहे पर सिर्फ और सिर्फ फ्लाईओवर पिलर वाला ब्रिज ही बनाया जाए, जिससे हमें व हमारे परिवार की रोजी रोटी के लिए अन्यत्र नहीं जाना पड़े, अन्यथा हमें मजबूरन अनिश्चित काल के लिए बाजार बंद रखकर शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन एवं आमरण अनशन करना पड़ेगा। चलते चलते फिर नजर डालते हैं अभी तक की टॉप हेडलाइंस पर।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं अलख नयन मंदिर, दक्षिणी राजस्थान का पहला फुली एक्रेडिटेड नेत्र चिकित्सालय Alakh Nayan eye hospital, Alakh hills, Pratap Nagar extension, airport road, Udaipur.
हादसों के हाईवे पर फिर हुआ हादसा, तेल के टैंकर में लगी भीषण आग से जाम हुआ मार्ग। सर्वऋतु विलास स्थित सगरजी बावजी की जन्मोत्सव की धूम, दर्शनों के लिए लंबी लगी कतारें। और सवा करोड़ की लूट में बदमाशों का नहीं लगा सुराग, व्यापारियों ने बदमाशों को शीघ्र पकड़ने और माल बरामद करने की रखी मांग।
अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश भर की खबरों से अपडेट रहने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। अब दीजिए इजाजत माधुरी को। आप बने रहिए न्यूज़ 91 पर। नमस्कार।
टी टाइम बुलेटिन के प्रायोजक हैं Guru Nanak public school Sabha, Guru Nanak girls PG college, Guru Nanak public senior secondary school, Hiran Magri sector चार और Guru Nanak public senior secondary school, Shastri circle, Udaipur. ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।